Hello everyone, welcome back to another video. दोस्तों, जगत दीदी का अभी एक कम्युनिटी आता है, मगर सबसे पहले कम्युनिटी पढ़ने से पहले मैं आप सभी को पढ़ के सुनाती हूँ। सभी पब्लिक का डिमांड है कि ये जगत दीदी को सोशल मीडिया से बाइकआउट करो और जो वन मिलियन को सब्सक्राइबर लेके बैठी है ना, उसको ज़ीरो में ज़ीरो नंबर तक पहुंचाओ, क्योंकि ये औरत इतनी गंदी है, इतनी घटिया है कि पैसा कमाती है किसी और के नाम से, इश्क लड़ाती है किसी और के नाम से। चालीस पैंतालीस साल की बुढ़ी हो गई है, मगर जवानी ऐसे चल रही है कि जैसे लग रहा है बीस पच्चीस साल की उम्र हो रहा है। यहीं पे जगत दीदी की तरफ से एक पोस्ट होता है कि आप सबसे निवेदन है कि सुमित जी की फैमिली को, परिवार को बीच में ना लाएं, उनके लिए कुछ ना बोले, उनके परिवार परेशान ना करें। महल परिवार को किसी भी निर्णय को लेने के लिए स्वतंत्र हैं, जो भी होगा हमारा पारिवारिक मामला है। मेरे कारण काफ़ी कुछ उनके परिवार को कहा जा रहा है, जिसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। एक घटिया औरत sumit mahal की फैमिली के लिए पब्लिक से निवेदन कर रही है, विनती कर रही है कि वो sumit mahal की फैमिली को कुछ भी जाके ना बोले। sumit mahal की फैमिली को कुछ भी नहीं जाके बोल रहे हैं, जगत दीदी कुछ भी नहीं बोल रहे हैं। ये तेरी जो चरित्र है ना, चरित्र के वजह से जो डंका बज रहा है, पूरा घर घर, पूरा सोशल मीडिया जो है इतना गंद फैला के रख दिया, भाई बहन के नाम को कलंक करके रख दिया है। पहला नंबर तो तुम्हारे कुछ भी बोलने से पहले तुम अपना पति का नाम को हटाओ। तुम जो आशीष जी के नाम को तुम चला रही हो ना, इतनी गंदी औरत हो कि मतलब क्या मैं बोलूँ तेरे बारे में, जितनी गंदा नाम हो उतना उतना गंदा से गंदा भी नाम तेरे लिए कम पड़ रहा है। यहीं पे मनीषा को ये जगत दीदी बोलती है कि मनीषा अपने पति से पूछ पूछ ले सारी बातें, अपने पति को कुछ क्यों नहीं बोल रही है, उनको घसीट, अपनी वीडियो में उनका नाम क्यों क्यों नहीं ले रही है। तुम भी तो मेरे भाई को फ़ोन, तुम ही तो मेरे भाई को फ़ोन करके बोल रही है कि भैया वो नहीं सुधर रहे, नहीं सुन रहे हैं, नेहा दीदी को बोलो कि उनसे फ़ोन ना उठाएं, उनसे बात ना करें। तो ये घटुए घटिया औरत बोल रही है कि तुम मेरे नाम से पैसा कमाना बंद करो और तुम अपने पति को घिसेटो, अब तो मैंने छोड़ दिया है, अब तो तुम दोनों खुश रहो, एक साथ रहो, फिर भी क्यों अलग रह रही हो। मतलब ये बेशरम औरत इतनी घटिया है, इतनी घटिया कि अभी भी इसको लग रहा है कि मेरे नाम से पैसा कमाया जा रहा है। ये लालची औरत जो है चंद पैसों के लिए कुछ भी कर सकती है, अपने जिस्म तक के बेच के रख दिया है। न जाने कितने कितने लड़कों से इसका अफेयर है। यहाँ तक कि पता लग रहा है दोस्तों कि जो आशीष जी का जो डेथ हुआ है ना, इसी घटिया बेशरम औरत के वजह से हुआ है, क्योंकि आशीष जी को पता चला था इसके चरित्र के बारे में तो इससे झगड़ा किए थे, मगर एक घटिया औरत जो है ससुराल छोड़ के अपने मैके आ गई थी। और जब जोश टॉक पे जाके बोलती है कि मेरा पति को कुछ भी नहीं हुआ है और मेरा पति ठीक ठाक थे, फिर भी इनका डेथ हो गया है। जे जो पत्नी घर से सोच के जाती है कि मैं अपने पति से लड़ूंगी और अचानक से इनका डेथ हो जाता है। इस तरीके से इतनी झूठी खबरें फैलाई है, इतनी झूठी बातें बोली है कि मत पूछो। और अपने सास ससुर को कितना गाली दिलवाई है सोशल मीडिया पे। आप खुद सोचिए कि जो औरत को कोई भी आदमी ब्लैकमेल करे, वो जो औरत सोशल मीडिया पे, मीडिया मीडिया चैनल पे जाके अपनी बातें रख सकती है, कंप्लेन कर सकती है, चैनल को स्ट्राइक करवा सकती है, वो औरत क्या अपने लिए आवाज़ नहीं उठा सकती? ये सारा घटिया औरत का काम मतलब काम है। इसमें सचिन इन्वॉल्व है, मैं मानती हूँ सचिन का भी गलती है, मगर हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड एक सौ एक प्रतिशत गलती जो है ये बेशरम घटिया औरत जगत दीदी का है। ये औरत इतनी नीच कमीनी है, इतनी घटिया औरत है कि इतना कुछ होने के बाद भी जिससे माफ़ी मांगना चाहिए उससे माफ़ी नहीं मांगती, जिससे नहीं मांगना चाहिए उससे माफ़ी मांगती है। सरिता जेठू से माफ़ी मांगी है, मगर जिसका असली गुनाहगार है इस बेशरम जो है मनीषा से माफ़ी नहीं मांगी। ऊपर से बोलती है तू अपने पति को घिसेट, मेरे नाम से पैसा कमाना बंद कर। यहीं पे नीतू दीदी का भी आ, कम्युनिटी आ जाता है, जिसमें नीतू दीदी बोल रही हैं कि मेरे बारे में अब कोई भी ये रिएक्शन चैनल वाले कोई भी रिएक्शन ना दे, मेरे बारे में कुछ भी ना बोलें। आपको क्या लगता है कि मैं तिवारी फैमिली से ऑनलाइन ऑफलाइन अभी भी मेरा रिश्ता है? बिल्कुल नहीं है, कोई रिश्ता नहीं है। जे मैं ऑनलाइन और ऑफलाइन सब रिश्ता मैंने ख़त्म कर दिया है और आपको लगता है कि मैंने माफ़ कर दिया है, कभी माफ़ नहीं करूँगी। और मेरे बारे में ज़्यादा कुछ मत बोलो मेरे फैमिली के बारे में, नहीं तो मैं अपने आप को भी नुकसान पहुँचा लूँगी, सुसाइड करने की बात बोल रही है। तो यहाँ पे ये जगत दीदी की वजह से न जाने कितने लोग जो हैं अपना बलिदान देंगे। ये जगह, ये घटिया औरत इतनी नीच कमीनी, इतनी गिरी हुई है कि मत पूछो। मतलब इतना कुछ करने के बाद भी ये औरत के एटीट्यूड और घमंड नहीं जा रहा है। जो माफ़ीनामा वीडियो बनाई थी उसमें कि, किस तरीके से सती सावित्री बनी हुई है, मतलब जैसे लग रहा है कि ये बेचारी के साथ सच में बहुत गलत हुआ, मगर एक घटिया औरत इतनी मतलब घमंडी है, इतनी एटीट्यूड वाली है कि बस पब्लिक ही इसको सीधा कर सकती है। पब्लिक से मैं तो यही रिक्वेस्ट करूँगी कि ऐसे घटिया औरतों को वीडियो देखना बंद करो और इसका वीडियो नहीं देखोगे ना तभी इसका घमंड जो है टूटेगा, तभी घमंड टूटेगा। बस नीतू दीदी की पति का बस एक वीडियो आया था, एक वीडियो लाइव आया था, उसी में पूरा भाई बहन जो है पूरा डर गया और माफ़ी भी मांगने लगा। क्योंकि नीतू दीदी के जो हस्बैंड हैं बस सिर्फ बोले थे कि पूरी फैमिली जो है, तिवारी फैमिली जो है पूरा मिला हुआ है, सब कुछ जानता है कि सचिन के साथ जगत दीदी का अफेयर था। क्योंकि एक विधवा औरत को और एक शादीशुदा मर्द को एक कमरे में अकेले छोड़ रहे हो, इसका मतलब आप समझ रहे हो, यानी पूरी फैमिली जो है इन्वॉल्व है इस मैटर में। मतलब कितनी आसानी से आके ये बेशरम इसका भाई जो है बोलता है कि हाँ मेरी बहन जो है चरित्रहीन है। भाई एक्सेप्ट कर लेता कि हाँ मेरी बहन जो है चरित्रहीन है, मगर एक घटिया औरत अब तक नहीं एक्सेप्ट किया। बोल रहा है कि मेरे को बदनाम किया जा रहा है, मेरे को बदनाम करने की साजिश कर रहे हैं।
मैं तो
मनीषा से बस रिक्वेस्ट करती हूँ कि मनीषा तुम इसके घर पे जाओ, भोपाल जाओ और इस नालायक, इस डायन औरत को, बेशरम जगत दीदी को बाल पकड़कर बाहर निकालो और मुंह में कालिख पोत कर जूते का माला पहना कर ऐसा जगह मारो बीच सड़क पे, ऐसा जगह मारो कि दोबारा से आदमी को खोजे ही ना, इसको मर्द की ज़रूरत ही ना पड़े। क्योंकि 45 साल की बुढ़ी हो गई है, अभी भी इश्क लड़ाने में बहुत ही माहिर है ये बेशरम। इतनी घटिया औरत है कि भाई बहन के रिश्ते को गंध फैला के रख दिया। अब आजकल के ज़माने में अगर कोई भैया भाभी भी बोल दे तो सच में शक होता है कि नहीं ये भाई का रिश्ता नहीं है, बहन का रिश्ता नहीं है। सोशल मीडिया पे राखी भी बांधी थी ये बेशरम, सचिन को राखी भी बांधी थी, ऐसा नहीं कि राखी नहीं, राखी भी बांधी थी, मगर राखी ऐसा पवित्र बंधन को भी बदनाम करके रख दिया। इसके लिए तो मतलब जितनी गंदी से गंदी गाली हो वो भी कम पड़ रहा है। मतलब जिससे गलती, मतलब जिसका ये गुनाहगार है उससे वो माफ़ी नहीं मांग रही है। बस सचिन जो है ना इतना कुछ किया है ना सोशल मीडिया पे, इसके बारे में इतनी प्राइवेट चैट दिखाई है, वो सब नहीं दिखाता। सिर्फ वो सचिन इस जिद में लगा हुआ था कि वो माफ़ी मांग ले, मगर इस घमंडी औरत को इतना एटीट्यूड भरा हुआ है कि सिर्फ वो उसका जिद था कि ऑफलाइन या ऑनलाइन जैसे भी हो हमसे माफ़ी मांगे कि हाँ हमने गलत किया है। मगर ये घटिया औरत जो है जिद पकड़ रखी थी कि मैंने गलत नहीं किया है, मतलब अभी भी एक्सेप्ट नहीं कर रही, अभी भी इसको लग रहा है कि मुझे बदनाम किया जा रहा है। और सचिन और मनीषा दोनों मिले हुए, बेशरम अगर ये दोनों मिले हुए रहते ना तो तेरे को ऐसा जगह पीटते ना, ऐसा जगह लगाते ना कि तेरे को भाई बहन के रिश्ते को ही अच्छा मज़ा दे देते। इतनी गंदी औरत है तू, तेरे लिए तो जितना गंद बका जाए उतना कम है। सोशल मीडिया को बर्बाद करके रख दिया है बेशरम कहीं की। और किस तरीके से सोशल मीडिया पे दोनों भाई बहन जो है किस मुंह से आके मुस्कुरा रहे हैं और वीडियो बना रहे हैं, ऐसे लोगों को बाइकआउट करो बस। ये आप पब्लिक ही ऐसे गंदे लोगों को सबक दे सकती है। जो वन मिलियन लेके बैठी है ना, इसको जी, जीरो नंबर तक लाओ, तभी इसका जो है सबक आएगा। क्योंकि अपना मरा हुआ पति को इस्तेमाल किया, नाम तक का इस्तेमाल किया, जिंदा तक नहीं रखा और अपनी बेटी के बारे में भी नहीं सोचा। पैंतालीस साल की बुढ़ी हो गई है और मर्दों की इसकी ज़रूरत पड़ रही है कि जन कितने मर्दों से।